दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. आज की वीडियो है कुछ थोड़ी सी डिफरेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोगों से आपने सुना होगा कि आपको pregnancy में अच्छी डाइट, दवाइयों और सप्लीमेंट्स के साथ साथ आपको एक्सरसाइज करना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ ऐसे एक्सरसाइजेज हैं जिनको करना आपके लिए, आपकी pregnancy के लिए ठीक नहीं होता है। तो कुछ मैंने लिस्ट बनाए हुए हैं, उस लिस्ट के अनुसार मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगी कि आप इस तरह की एक्टिविटीज़ और इस तरह की एक्सरसाइजेज से दूर रहें। तो सबसे पहला नंबर आता है स्क्यूबा डाइविंग। जी हाँ, अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको स्क्यूबा डाइविंग जैसी चीज़ों से बचना चाहिए, क्योंकि ये आप जानते हैं कि अंडर वाटर होता है और आपको वाटर की रेजिस्टेंस भी आपको मिलती है और मे बी आप बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील कर सकते हैं। स्विमिंग करना एक बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है जो कि आप pregnancy में कर सकते हैं, बट स्क्यूबा डाइविंग जैसी चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। दूसरी चीज़, हॉर्स राइडिंग। हॉर्स राइडिंग होती है वो थोड़ी सी विगरस एक्सरसाइज में आती है, क्योंकि उसमें आपकी पूरी बॉडी शेक होती है, जो कि आपकी pregnancy के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आप इमेजिन करके देख लीजिए, आपको खुद भी सोच के भी डर लगेगा, इसलिए इस तरह की एक्टिविटीज़ में आपको पार्ट नहीं लेना चाहिए। और कोई भी ऐसी एक्टिविटीज़ जो कि विगरस हो, विगरस एक्सरसाइज हो, जैसे कि अगर आप वेट लूज़ कर रहे हैं या कार्डियो एक्सरसाइज कर रहे हैं आफ्टर डिलीवरी या फिर डिलीवरी से पहले, तो वो आपके पूरे शरीर के लिए बहुत हेल्पफुल है। लेकिन pregnancy में आपको कोई भी ऐसी विगरस एक्टिविटीज़ करनी ही नहीं है जिससे कि आपके और आपके बेबी के ऊपर कोई रिस्क आए। वाटर स्कीइंग, वाटर स्कीइंग हुआ या फिर हाई एल्टीट्यूड पे भी जो अगर आप बंजी जंपिंग वगैरह इस तरह की कोई भी एक्टिविटीज़ है, आपको इन सब से दूर रखा जाता है। और अगर आप इन स, इस तरह की चीज़ें करते हैं तो आपको पहले इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आप इन एक्टिविटीज़ से दूर रहिए। वहाँ पर क्लियरली आपको इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं। तो आप कितने भी एडवेंचरस टाइप के इंसान क्यों ना हो, अगर आपका कितना भी मन कर रहा है, लेकिन इस दौरान ये जो पूरा नाइन मंथ होता है ये बहुत ही क्रूशियल और इम्पॉर्टेंट वक्त होता है। इसको अपने हेल्थ और अपने बेबी के हेल्थ से कोई भी रिस्क आप नहीं ले सकते हैं, तो इसलिए बेहतर है कि इस तरह की एक्सरसाइजेस से आप दूर रहिए। कोई भी एक्सरसाइज जो कि कॉन्टैक्ट से हो, मान लीजिए कि किसी अदर पर्सन से कांटेक्ट हो या कुछ इस तरह की जहां पर आपको गिरने के भी चांसेस हो सकते हैं। अगर आप pregnancy में एक्सरसाइज कर भी रहे हैं तो बहुत माइल्ड एक्सरसाइजेस करिए और किसी का सहारा लीजिए कि आपको वो थोड़ा होल्ड कर पाए, या फिर इतना ज़्यादा मत करने लगिए कि आप अनबैलेंस हो जाइए। तो इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ता है। और कोई भी ऐसी एक्सरसाइज जो कि आप कर रहे हैं बहुत हाई टेम्परेचर, जैसे ह्यूमिड एयर है, बहुत हॉट है वेदर, उस समय भी अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि हॉट जो एटमॉस्फेयर होता है उसकी वजह से मे बी आपका बीपी है वो थोड़ा सा इंक्रीज़ हो जाएगा और बीपी का फ्लक्चुएशन इतना ज़्यादा आपकी pregnancy के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। तो कोशिश करिए कि आप इन सब एक्टिविटीज़ से दूर रहिए।
और सूदिंग सा एक्सरसाइज करिए जो आपके शरीर को, आपके बच्चे के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे आप सिंपल सा योगा कर सकते हैं या फिर आप कुछ पेल्विक एक्सरसाइजेस कर सकते हैं जो कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी में आपको हेल्प करती हैं। तो आप उसकी लिस्ट अपनी डॉक्टर से या फिजियोथेरेपिस्ट से ज़रूर मिलें, क्योंकि जिस तरह से गायनेकोलॉजिस्ट आपके ज़रूरी होते हैं पूरी pregnancy में, उसी तरह से फिजियोथेरेपिस्ट भी ज़रूरी हैं कि आपको किस तरह की एक्सरसाइजेस करनी है, आपको किस तरह से आपकी पोस्चर क्या होनी चाहिए बैठने की, लेटने की, एनीथिंग आपको पूरी pregnancy में जो चीज़ रिक्वायर्ड होती है वो आपको अच्छे से आपके फिजियोथेरेपिस्ट ही आपको बता सकती हैं। तो डॉक्टर के निगरानी में हमेशा रहिए। आपकी कोई भी एक्टिविटीज़ है, कुछ भी आपको ऐसा लगे कि आपको क्या करने से अच्छा होगा नहीं होगा, अपनी डॉक्टर से खुल के बात करिए। और डॉक्टर से जितना ज़्यादा खुल के बात करिएगा उतना ज़्यादा आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व होगी, वो भी आपको समझेंगे। आपकी कन्वर्सेशन जितनी अच्छी होगी उतना ज़्यादा आप कंफर्टेबल भी फील करोगे। अपनी पूरी pregnancy और डिलीवरी के टाइम पे भी आपको बहुत आसानी होगी। तो होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल के साथ नए जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए ताकि कोई भी अपडेट हो मेरे तरफ से वो आपको जल्दी से जल्दी मिले। और आप पूरी वीडियो देखते हैं, मुझे बहुत खुशी मिलती है। Thank you so much for watching Twins My World.